पुश्कार के अंटीवी देख रहे हैं आप और मैं आपके साथ हूँ चिंदा आया थब फिल्म डारेक्टर सुभाष गई काफी फेमस हैं अपने कई फिल्मों से उन्होंने कई अक्टर और अक्टरस की जिंदगी को पार कर दिया है कह सकते हैं जब किसी अक्टर और अक्टरस ने उनके फिल्मों में काम किया तो उनकी कामयाबी की सीड़ी वहीं से शुरू हो गई और इतने काम्याब इतने सक्सेसफुल सुभाश गई डिरेक्टर है फिल्मेकर है जुन्होंने कई बड़ी फिल्मों में काम किया है गई बड़ी फिल्मों को डिरेक्ट किया है राइटर के तौर पे भी सुभाश गई ने काम किया है और आज यानि की 24 जनवरी को वो अपना ठतरवा जुनम दिन मना रही हैं बीती रात उन्होंने अपने जुनम दिन को लेकर पार्टी दी और इस पार्टी में कई सितारे शामल हुए फिल्में सितारे शामल हुए जुसमें सल्मान खान नजर आए और सल्मान खान के साथ अगर आप ऐश्वर्या का नाम सुनते हैं तो तो आप वही ठहर जाते हैं और सोचने हैं कि चलो इस खबर को पढ़ा जाए कहीं कोई चटपटी खबर तो नहीं है कुछ खास तो इसमें नहीं है लेकिन एक ही छट के नीचे दोनों नाजर आए एक डिरेक्टर के बॉल्डे पार्टी में क्योंकि एशवरिया राय और सल्मान खान दोनों ने इस डिरेक्टर के फिल्मों में काम किया है तो जाहर से बात है इनके बॉल्डे पार्टी में शामल जरूर होंगे और एशवरिया राकि आउटफिट की बात कर ले तो बहुत खुबसूरत अंदाज में नजर आ रही थे एक ब्लू ड्रेस वो क्यारी कर रही थे और सल्मान की बात कर ले तो वो हमेशा से हैंसम तो है है और बहुत ही कूल अंदाज में नज़र आ रहे थे इस खास बात आपको बता दे जब सुभाज गई अपने केक कट कर रहे थे तो सल्मान खान उनके साथ नज़र आये थे और इस दुरान बहुत से सितारे फिल्मे सितारे पहुंचे अनिल कपुर पहुंचे अनुपम खेर पहुंचे कार्ते कारियन बहुत कूल लग रहे थे बहुत ही ज़ादा स्मार्ट लग रहे थे हैंसम लग रहे थे वो भी उस पार्टी में नज़र आये और ऐसे कई फिल्मे सितारे उस डिरेक्टर के बौद्धे पार्टी में शामर हुई है आपको अगर बता दे सुभाष गई ने अपने करियर की शुरुवात 1979 में की थी एक राधना मूवी में उन्होंने काम किया था और इसके बाद उन्होंने एक काली चरन नाम की मूवी थी राजिश खना की मूवी थी उसमें उन्होंने यासे डिरेकटर के तौर पर अपनी करियर की शुरुवात की अभी खुर जिन पहले की बात कर ले कुछ सालों पहले की बात कर ले 2022 में उन्होंने 36 फाम हाउस में as a producer और as a writer काम किया था producer भी है और writer केतौर पर multi talented सुभाश गई को मान सकते हैं जोने कई फिल्मों को डिरेक्ट किया है जैसा कि मैंने आपको starting में बताया से कई सितारे हैं actor है, actress हैं जुन्होंने उनके फिल्मों में काम किया है और उनका बेड़ा वहीं से पार हो गया तो आप फोच सकते हैं कितने successful director होंगे और बहुत ही simple हैं बहुत ही kind nature के हैं और इनके party में तमाम सितारे शामल हुए और जब देखा जाए इसके videos भी हमने देखे लगातार कई सितारे हुए और अपने अपने अंदाज में बहुत ही cool लग रहे थे कि सल्मान का और अश्वर यारा एक छट के नीचे हैं लेकिन कोई हल चल और हंगाम आ नहीं हुआ तो ये थी सुभाज पर गई के बर्दे party की खबरे जो अठाटरवा अपना जनम दिन मना रही हैं काम्याबी के जनम दिन मना रही हैं कई सितारे उनके इस बर्दे party में शामिल हुए उनके खुशी में शामिल हुए शिरकत करते पे नजर आए और उनके जनम दिन को बेहुत ही खुशी अंदाज में बना आए गया ऐसे ही दिल्चस्प खबरों के लिए हमारे साथ बने रही है कॉमेंट बॉक्स में मुझे बताएं कि आपको यह खबर कैसी लगी और ऐसी कौन सी चटपटी खबरे हैं जिसके बारे में आप जानना चाते हैं पर मिलेंगे दिल्चस्प वीडियो के साथ स्टे ट्यून विट के एंटिवी निउस